एम्स के डॉक्टर्स की चुट्टी है वो कैंसल कर दी गई है इस वक्त की बड़ी खबर इस वक्त हम आप तक पहुचा रहे हैं बड़ी खबर आप समझ लीजिए वो डॉक्टर्स जो जीवन दाता है जो की जीवन देते हैं जाहर सी बात है कि एक महतपूर भूमिका उन्हों इस महमारी के दौरा निभाई है और फिर से एक बड़ी जिम्मेदारी उनके कंदों पर यहां पर आई है एम्स के डॉक्टर्स जो की चुट्टियों पर थे उन्हें वापस बुला लिया गया है उनकी चुट्टियां जो है वो कैंसल यहां पर कर दी गई है इस वक्त की हैं जो बड़ी जिम्मेदारिया इन डॉक्टर्स के कंदे पर आ गई है इनको कांसल कर दिया गया है इनको इमिडेटली काम पर वापस लोटने को कहा गया है और जाहिर तोर पर यह फैसला इसी लिए लिया गया है कि जिस तरीके सा लगातार दिलनी में मामले बढ़ रहे है 4,099 मामले काल कुरोना के सामने आये है और उसी वज़े से जैसे हमने पहले भी बताये कि डॉक्टर्स भी खुद इसकी चपेट में है हम एम्स ट्रॉमा की बात करें 7 डॉक्टर वहाँ पर कुरोना से पॉजिटिव है सब्दर जंग में 23 डॉक्टर लेडी हाडिंग में 15 डॉक्टर आलन जेपी की बात करें तो 5-6 डॉक्टर वहाँ पर भी संक्रमित है ऐसे में डॉक्टर्स के किसी तरीके से कोई कमी ना हो और जिस तरीके से खत्रा लगातार बढ़ रहा है ऐसे में ये फैसला एम्स ने लिया है कि 5 जन्वरी से लेकर 10 जन्वरी तक की जो विंटर वेकेशन्स थी उनको तुरंट कैंसल किया जा रहा है तमान फैकल्टी मेंबर्स को तमान डॉक्टर्स को काम पर वापस आने को कहा गया है तो एम्स का जो मेडिकल स्टाफ यहाँ पर रहा जिनकी चुट्टिया यहाँ पर थी फिलाल कैंसल इसे कर दिया गया और इसके पीछे की सीधी सीधी वज़ा है कोरोना के बेतहाशा बढ़ते मामले देश की राज़ानी दिल्ली में तो बहुत तेजी से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं करोना के नए वेरियंट ओमी करॉन के मामले बढ़ रहे हैं जिसके चलते एम्स का जो स्टाफ है जो चुट्टी पर गया हुआ था वो वापस यहाँ पर अब आएगा जल से जल्द और डीडीमे की बैठक का भी जिकर कर लेते हैं करोना के मुद्द को लेकर यहां पर गोनी है